अब दक्षन गासा फट रहा है इस्रेयल पूरे घाजा को मिट्टी में मिला रहा है सीज फायर खत्म होने के बाद घाजा को खत्म करने की तजबीरें भिर से आनी शुरू हो चुकी है लेकिन घाजा पर मौत बरसाने वाली दबाही के पीछे इस्रेयल ही नहीं बल्कि अमेरिका का असलह है हमास को खत्म करने के लिए अमेरिका ने इस्रेयल को 15,000 बंकर बस्टर बम भीजे हैं घाजा पर बंबारी के लिए अमेरिका ने इस्रेयल को 57,000 तोब के गोले सप्लाई किये हैं एक तरह से बाइडन मौत बांट रहे हैं ये इल्जाम अमेरिका पर बार बार लग रहा है अब 15,000 बंकर बस्टर बम बांट कर बाइडन ने इस्रेयल को बता दिया है कि हमास के खत्म होने तक घाजा की एक एक इमारत के तबाह होने तक अमेरिकान नेतनियाहू के साथ है हमास की सुरंग ही हमास का सबसे बड़ा हथियार है इनी सुरंगों में से ही हमास के हमलावर ताक लगाए बैठे हैं इस सुरंग नेटवर्ट का इस्तेवाल करते हुए ह Candice israel की सेना को गहीर कर मारना चाता है सवाल है कि ऐसे में इजरेल कैसे सुरंगों के नेटवर्क को तबाह कर सकता है तो जवाब B, ट्रिपल B, यानि बंकर, बस्टर, बंप ये ऐसा बंप होता है जो बंकर को भीद कर भड़ता है ये गहराई में छुपे दुश्पन को मार डालता है ये पाताल तक पहुँचकर ऐसा ब्लास्ट करता है कि टार्गेट से बचने की उमीद पूरी तरह खत्म हो जाती है इसलिए इससे कहा जाता है बंकर बस्टर बंप इसरेल को अमेरिका से कई तरह के बहुत ही खदरनाग बंकर बस्टर बंप मिल चुके हैं जो हमास की सुरंग को तबा कर सकते हैं पहला है जी ब्यू ट्वंटी है तूसरा है जी ब्यू सेबंटी टीसरा है जी ब्यू फिप्टी सेब्ड़ जी ब्यूब बंप इस सुपट घ्रव सेब्स्टाओ कि एमार्तो बंप बन जब बड़ता बंप बंप इसरेयल की अरफोस इस सुप तरहाजा कि इमार तोगोग मेल बंप तब्स्टी में बंप इस में ज्यादा तर्धमा के ऐसी हैं जो हमास की बजाए आम लोगों को निशाना बना रहे हैं पंद्रह हजार से ज्यादा मौत हो चुकी है और इनमें हमास के गिने चुने कमांडर मारे गए हैं जबकि इस्रेयल की बंबारी में साड़े छे हजार से जादा बच्चों के जान जा चुकी है हमास को मारने के लिए इस्रेयल बेतर की बंबारी कर रहा है क्योंकि इस्रेयल का कहना है कि वो हमास को खत्म करने के लिए गाजा का कोई कोना नहीं छोड़ेगा और जाहिर है कि इस्रेयल को अमेरिका की मदद जारी रहे हमास का सोरंग ने तो कहां तक फैला हुआ है इसके बारे में इस्रेयल की खुफिया एजेंसी मुसाद तो पहले ही पूरी तरफ फैल साबित हो चुकी है वैसे हमास की सोरंगों के नेटवर्क को खत्म करने के लिए इस्रेयल की एर फोर्स तीन तरह के बहुत महंगे बंकर बस्टर बंप इस्तेमाल करती आ रही है इस्रेयल का जीबियू 28 बंकर बस्टर बंप 6 मीटर मोटी कंक्रीट की परत को पार कर सकता है सोरंग ज्यादा गहरी है तो जीबियू 72 बं में ये 30 मीटर मोटी कंक्रीट को भेद सकता है तीसरा बम सबसे ज़ादा खतरनाक है ये है GBU-57 जो 60 मीटर की सदर को भेदने के बाद तबाही मचाता है यानि जमीन के 60 मीटर गहराई में छुपना भी मौत से नहीं बचा पाएगा ये बम जिस गहराई में जाकर पढ़ते हैं वहाँ कुछ भी नहीं बचता मिसाल के तौर पर जब 30 मीटर की गहराई में किसी सुरंग में 1000 किलो विस फोटक फटेगा तो अंधासा लगाया जा सकता है कि कैसे पूरी सुरंग एक बार में ठह जाएगी और वहाँ छुपा दुश्मन कितना भी शातिर क्यों नहों वो मारा जाएगा लेकिन इस्रेल के लिए सब कुछ इतना आसान नहीं रहने वाला उसके पास चाहे जितने बंकर बस्टर बम हो लेकिन हमास की सुरंग भी ऐसी है जिनका नेटवर्क और जिनकी गहराई अब भी इस्रेल के लिए बहुत बड़ा चैलेंज बनी होई है नेतन याहू के सामने एक बड़ा सवाल ये है कि जो बम 10 करोड रुपए से लेकर 30 करोड रुपए में आता है उसको कहां इस्तेमाल किया जाए इतना महंगा बम और सुरंग भी कोई छोटी मोटी नहीं बलकि 500 किलो मीटर का नेटवर्क अब इस्रेल को अमेरिका से मिल रहा है उसका सबसे फेवरेट बंकर बस्टर बम जो सस्ता भी है भरोसे मन भी है जिससे घाजा की दबाही और तेज़ की जा सकती है इस्रेल ने इसका इस्तेमाल कई जगों पर किया है देखते ही देखते इसके एक हमले से पूरी की पूरी इमारत गिर जाती है जमीन के नीचे सुरंग ढह जाती है इस बम का नाम है BLU 109 870 किलो का ये बम 7.11 इंच लंबा होता है 370 मिली मीटर की गोलाई होती है सबसे खास बात ये कि इसकी कीमत सिर्फ 21,000 टॉलर जो बाकी बंकर बस्टर बम के मुकाबले काफी कम है यही वज़े है कि अमेरिका ने इसरेल को ये बम बड़ी तादाग में सप्लाई कर दिये है लिहाज़ा इसरेल के एर फोर्स ने अब ज्यादा से ज्यादा बंकर बस्टर बम फायर करने का फैसला किया है ताकि हमास की सुरंग को जमीन के अंदर ही खत्म कर दिया जाए दरसल हमास की पूरी ताकत इस वक्त सुरंगों में छिप्पी होई है और यही नेतन्याहू के लिए सबसे बड़ा खत्रा है अमेरिका में ये बात बहुत ज्यादा चर्चा में है इसके लिए बाइडन की आलोचना भी हो रही है के घाजा पर बंबारी के लिए अमेरिका ने इसरेल को 5000 से जादा MK-82 बम दिये हैं ये अनगाइड़ बम होते हैं इसके अलावा अमेरिका ने करीब 5,000 MK-84 बम दिये हैं इसके अलावा 1000 GVU-39 स्मॉल डायमिटर बम सप्लाई किये हैं साथ ही 3000 से जादा जेटाम यानी ज्वाइन डियरेक्ट अटेक म्योनिशन बम भी बेज़े हैं घाजा में चाहे ऊपर बड़ी बड़ी अमारतें डाही जा रही है रहाईशी इलाके पूरी तरह मलबे वाला कब्रिस्तान बन चुके है वहाँ जमीन के नीचे हमास का ऐसा जाल भेला हुआ है कि उसका बाल भी बांका करना नेतन्याहू और उनकी फौज के लिए पसीने छोड़ाने जैसा होगा अब तक इसरेल ने कितने बंकर बस्टर बंप इस्तेमाल किये ये बात बुखता तोर पर नहीं कही जा सकती लेकिन इसरेल का दावा है कि उसने हमास की करीब 800 सुरंग दबा कर दी है इसरेल का दावा है कि हमास की कई सुरंग असपतालों में मिली गाजा के समयाप पर आप हमास का टनल नेट वर्क देख सकते हैं गाजा के अंदर ये नेट वर्क 500 किलो मीटर का बताया जाता है और कई जगे ये सुरंग 500 फीट की गहराई में है यानि सते से करीब डेड़ सो मीटर नीचे हैं ये इतनी गहराई है जहाँ पर कोई बंकर बस्टर बम नहीं पहुत सकता इसलिए नेतन्याहु को सुरंग नेटवर्क को तबाह करने के लिए बहुत सटीक इंटेलिजन्स शाहिए होगी और ये काम मुसाद ही कर सकता है इसरेल की सेटलाइट नेटवर्क को भी अब तक इस नेटवर्क का पता करने में कोई काम्याबी नहीं मिली है लेकिन गाजा युत का दूसरा सच ये दिये कि हमास के चुनिंदा कमांडरों को मारने के लिए इसरेल हद से जादा बंबारी कर रहा है और इसका टार्गेट आम लोग बन रहे है सीज फायर तक उमीद थी कि ये युद नए समझोते के साथ रोग जाएगा या फिर इसरेल की रणनीती बतले की लेकिन अब उसने जो हाल उतरी घासा का किया वही हाल वो दक्षणी घासा का कर रहा है जबकि इसरेल नहीं उतरी घासा से लाखों लोगों को दक्षण की तरफ जाने की वानिंग दी थी घासा में 15,000 मौतों के बाद पहले ही घुस्जा पूरे पश्यमेशिया में भड़क चुका है अगर दिसंबर में ये युद्ध नहीं रुका तो समझ लीजें कि 2024 का साथ 2023 से भी ज्यादा खोंखरा बेबला होगा और इसकी वज़े से दुनिया में कई बड़े युद्ध शुरू होने का खत्रा बढ़ जाएगा